हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का नई रेसिपी में। आज हम बनाने वाले हैं kala jamun. बहुत लोगों ने कमेंट करके बोला था कि kala jamun हमें बनाना सिखाइए मिल्क पाउडर से, तो आज मैं आप सभी को बिल्कुल हलवाई स्टाइल में मिल्क पाउडर से kala jamun बनाना बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा दें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आपको मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक पैन और उसमें मुझे 100 एम एल दूध डालना है। 100 ग्राम मैंने दूध डाला है। दूध की जगह आप पानी भी यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद मैंने 100 ग्राम मिल्क पाउडर डाला है। ये डेयरी वाइटनर नहीं है, ये पाउडर है, मिल्क पाउडर है। आप कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हो। और उसके बाद मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा डाला है, इसमें 10 ग्राम, 10 ग्राम यानी कि दो छोटे चम्मच आप डाल सकते हो। और उसके बाद तो इन सभी को एक साथ हमें मिक्स करना है। हाँ, रिफाइंड अगर आपके पास नहीं है तो इसकी जगह आप घी भी डाल सकते हो। ये मैंने इसलिए डाला क्योंकि आप सभी को पता है मिल्क पाउडर में फ़ैट नहीं होता। दूध में तो काफ़ी ज़्यादा फ़ैट होता है, लेकिन मिल्क पाउडर में फ़ैट नहीं होता। तो इसको फ़ैट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे घी या रिफाइंड आप कुछ भी डाल सकते हो। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसमें गुठलियाँ वगैरह नहीं रहना चाहिए। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसको लो फ्लेम पे, बिल्कुल कम आंच पे इसको आराम आराम से धीरे धीरे करके पकाना है। धीरे धीरे करके जब आप इसको पकाओगे तो ये तुरंत ही गाढ़ा होने लग जाएगा। जैसे ही ये पैन गर्म होगा ना, तुरंत ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका क्या बन जाएगा, मावा बन जाएगा, खोया बन जाएगा इसका। ये देखिए गाढ़ा होना स्टार्ट हो चुका है। और हम लोगों ने जब आप आपने हमारी जो Gulab Jamun की वीडियो या kala jamun की वीडियो देखी होगी तो उसमें मैं चीनी का यूज़ करता हूँ, मैं उसमें थोड़ा सा चीनी डालता हूँ ज़रूर। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा चीनी भी यूज़ करूँगा। चीनी से क्या होगा, अभी देखना पैन में ये नीचे चिपक रहा है, तो ये चीनी जब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तो नहीं चिपकेगा। तो मैं एक चम्मच चीनी डालता हूँ। इससे क्या होता है कि जो अंदर बिल्कुल Gulab Jamun फूले हुए होते हैं ना, अंदर बिल्कुल टेक्सचर जाली जैसी बनी होती है, बिल्कुल अंदर से बहुत ज़्यादा फूलते हैं। तो ये मैं जब पनीर के Gulab Jamun बनाता हूँ या कोई भी किसी भी चीज़ के Gulab Jamun बनाता हूँ तब भी डालता हूँ मैं इसमें ज़रूर। और चीनी मैंने डाल दिया है। इसके बाद धीरे धीरे करके इसको लो फ्लेम पे पकाते रहना है। ये करीब आपको दो से तीन मिनट या चार मिनट का प्रोसेस है ये। और उसके बाद ये बिल्कुल गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। और इसको ऐसे ही पकाते जाना है। बहुत ज़्यादा हमें इसको गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा हमने इसको थिक कर दिया तो ये ज़्यादा सूख जाएगा और इसमें फिर पानी डालना पड़ेगा। तो इसीलिए हमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है। देखिए इस टाइम पे ये बिल्कुल रेडी है। और ये इसके बाद जब ठंडा हो जाएगा ना तो ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। आप सभी को पता है कि खोया जो होता है वो ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा थिक हो जाता है। तो इसको साइड में रखते हैं ठंडा होने के लिए। और तब तक हम क्या करेंगे, चाशनी बना लेते हैं इसके लिए। तो मैंने एक kadai लिया है जिसमें हम बनाएंगे चाशनी। तो मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम पानी, तो फिलहाल मैंने यहाँ पे तीन सौ ग्राम पानी डाला है। और आधा किलो हमें चीनी डालना है, लेकिन मैंने थोड़ा सा कम डाला है क्योंकि मेरे पास पुरानी चाशनी थोड़ी सी पड़ी है। आपने देखी होगी, मैंने कल वीडियो जो अपलोड की थी उसमें छेना बनाया था, क्रीम चॉप बनाया था, आपने देखा होगा, तो उसकी जो चाशनी बची थी वो मैं इसमें यूज़ करने वाला हूँ। और अगर आपके पास पुरानी चाशनी नहीं है तो आप 300 सौ एम एल पानी और आधा किलो आप यहाँ चीनी डाल के एक बार उसको चाशनी को उबाल ले तो आपकी जो चाशनी है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। इसमें चाशनी जो है वो पतली रखी जाती है, इसीलिए मैंने इसमें ये नहीं बताया कि आपने जितना चीनी है उसका आधा पानी डालो, क्योंकि आधे से ज़्यादा डालना होता है, इसलिए मैंने बताया 300 या साढ़े तीन सौ एम एल पानी भी इसमें आप डाल सकते हो। तो जब ये उबाल आ जाए, जैसे इसमें उबाल आ चुका है, जैसे आप देख ही रहे हो, जब ये उबल जाए तब इसमें हम बाकी की जो बाकी हमारी बची हुई चाशनी थी वो भी हम इसमें डाल देंगे। और हाँ दोस्तों, इस चाशनी को आपको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम Gulab Jamun बनाते हैं ना या फिर kala jamun बनाते हैं तो उसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं होती। तो अब देखिए उबल चुका है अच्छे से, तो मैं पुरानी वाली चाशनी ये देखिए मेरे पास थी तो ये वाला मैं डाल देता हूँ। और उसके बाद ये जो हमारी चाशनी है, ये हमारी चाशनी आधा किलो चीनी और 300 सौ एम एल पानी वाली जो चाशनी है वो रेडी हो चुकी है। थोड़ा उससे ज़्यादा ही लग रहा है लेकिन चलेगा, क्योंकि मेरे पास चाशनी काफ़ी सारी पड़ी होती है। मैं डेली बहुत सारे स्वीट डिश बनाता रहता हूँ, आप सभी को पता ही है। तो चाशनी आप इसी तरह से यूज़ कर सकते हो अगर पुरानी चाशनी है आपके पास, या और उसके बाद अगर नई चाशनी बना रहे हो तो आप इस तरह से बना सकते हो। और उसके बाद हमारी चाशनी उबल चुकी है, तो अब इसको हम गैस बंद करके छोड़ देंगे क्योंकि अब ये रेडी है। और उसके बाद जो हमारा खोया है इसको हम देख लेते हैं, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, इसको प्लेट में हम निकाल लेते हैं। अगर हाँ इसमें गुठलियाँ वगैरह आपको दिख रही है तब तो इसको मैश करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा मैश कर लें और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे बाकी के जो इंग्रेडिएंट वगैरह है इसमें फुलाने के लिए। इसको जब फुलाना होता है तो उसमें डालना हो जाता है मीठा सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा मैं डाल रहा हूँ one fourth teaspoon, one fourth teaspoon से थोड़ा सा मैंने कम डाला है, आप थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाएगा तब भी चलेगा। और बेकिंग पाउडर मैंने डाला है वन फोर्थ टी स्पून। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा इसमें इलायची का पाउडर डाला है फ्लेवर के लिए। और उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे पानी डालेंगे। पानी बेकिंग पाउडर में और मीठे सोडे में, इसमें सोडा में डालना है और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये अभी थोड़ा सा सॉफ्ट है जो हमारा खोया है, इसमें हम अभी बाइंडिंग के लिए मैदा डालेंगे, तो मैदा डालने से ये काफ़ी बढ़िया हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा सॉफ्ट रखा था। अगर हमने थोड़ा सा अगर इसको हार्ड कर लेते तो इसमें फिर मैदा डालेंगे तो वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, तो वो फूलने में फिर प्रॉब्लम आती है। तो इसीलिए अभी हाथों में चिपक रहा होगा, तो इसी वजह से हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और उसके बाद पहले मैदे को मिक्स कर लेते हैं। तो हमें एक चम्मच, जो घर में खाने वाला चम्मच होता है ना, ये एक चम्मच मैं इसमें डालने वाला हूँ। तो बस एक चम्मच मैंने इसमें मैदा डाला है, यानी कि आप इसमें एक चम्मच फुल भर के डाल देना तो बिल्कुल सही है। और उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेना।
तो बस अब इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और ये अभी भी थोड़ा थोड़ा चिपक रहा है हाथों में, क्योंकि हमने इसमें चीनी डाला हुआ था और चीनी पड़ा होता है खोए में तो पता ही है हाथों में चिपकता है थोड़ा बहुत। और उसके बाद ये बिल्कुल मिक्स हो चुका है। मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा कलर की स्टफिंग करेंगे। कलर मतलब अलग सा कलर बनाएंगे इसमें। तो मैं यहाँ पे ग्रीन कलर यूज़ करने वाला हूँ। थोड़ा सा मैंने टुकड़ा तोड़ के उसमें ग्रीन कलर मिक्स कर रहा हूँ। आप चाहो तो दो तीन कलर के इसमें बना सकते हो, दो तीन कलर की स्टफिंग इसमें कर सकते हो, अलग अलग कलर डाल सकते हो। जैसे कि मैं इसमें ग्रीन कलर डाल रहा हूँ, ऐसे ही आप कोई और कलर भी इसमें डाल सकते हो। तो मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर का पाउडर डाला है और उसके बाद मैंने इसको मिक्स कर दिया है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से मिक्स कर दिया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें जितने भी हमारे Gulab Jamun बनने वाले हैं उतने ही हम दोनों के बराबर इक्वल टुकड़े तोड़ लेंगे। तो अब मैंने हाथों में तेल लगा लिया है, अब बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है और बिल्कुल अब सही लग रहा है। तो हम इसके छोटे छोटे टुकड़े तोड़ लेंगे जो हम इसके अंदर स्टफ़ करेंगे जामुन के अंदर। तो देखिए मैं इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेता हूँ और उसके बाद हम बड़े वाले भी टुकड़े तोड़ लेंगे। ये देखिए अब बड़े वाले हम तोड़ लेते हैं। तो इसके जितने पीसेस हमने ग्रीन वाले के तोड़े हैं उतने पीसेस ही हम इसके भी तोड़ लेते हैं। kala jamun बनाते टाइम बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है, तो उन जब जो भी प्रॉब्लम आने वाली है वो सारी प्रॉब्लम मैं साथ के साथ आपको उसका जो सोल्यूशन है वो बताता जाऊंगा। तो जैसे कि इसमें यही प्रॉब्लम आती है कि जो मिल्क पाउडर वाला होता है थोड़ा थोड़ा हाथों में चिपकता है, लेकिन हाथों में तेल लगा के इसका आप काम कर सकते हो। और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी सी चीनी भी डाली हुई है तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा ही चिपकेगा। और उसके बाद ये देखिए अब बिल्कुल हम इसके टुकड़े तोड़ चुके हैं। अब इसको हम टुकड़ों में स्टफ़ करेंगे जो ग्रीन वाला है, और इसके Gulab Jamun वाले बॉल्स बना लेंगे। जितने भी बड़े साइज़ वगैरह आपको जो भी पसंद है, जितने बड़े आप बनाना चाहते हो तो उतने बड़े आप इसको टुकड़ों में तोड़ सकते हो। देखिए इस तरह से हम इसको स्टफ़ कर देंगे बीच में। तो मैंने नॉर्मल साइज़ जैसे मार्केट में मिलता है ना, मार्केट में देखा ही होगा, जैसे मैं मार्केट में बनाते हैं वो वाली वीडियो आपने देखी होगी जो मैंने मार्केट में बना के वहीं पर वीडियो शूट की थी, वो वीडियो भी मैंने kala jamun की अपलोड की हुई है। जितने लोगों ने देखा है वो तो जानते होंगे, लेकिन जिसने नहीं देखा आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। तो अब देखिए इसी तरीके से हम सारे जो है स्टफ़ कर लेंगे, सारे बॉल्स रेडी कर लेंगे बना के, और उसके बाद हमारे जो Gulab Jamun है उनको हम करेंगे फ्राई। तो देखिए kala jamun के बॉल्स जो हैं वो बिल्कुल रेडी हैं। अब फ्राई करने के लिए मुझे एक kadai चाहिए। और हाँ, बहुत लोगों की प्रॉब्लम आती है कि ये जो तेल हम डाल रहे हैं इसमें नीचे चिपक जाते हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले ना चिपके इसकी वजह से मैंने नॉनस्टिक कढ़ाई यूज़ किया है। और जहाँ एक प्रॉब्लम और आती है कि कुछ लोग जो होते हैं वो फ्रेश तेल डालते हैं, इसमें फ्रेश तेल नहीं डालना, जो तेल पहले से यूज़ किया हो, जिसमें आपने ऑलरेडी पकौड़े वगैरह बनाए हो, वो तेल डालना। देखिए मेरे पास साफ़ वाला तेल भी था बिल्कुल फ्रेश, वो मैंने नहीं डाला, वो मैंने थोड़ा सा बाद में मिक्स किया है ज़्यादा करने के लिए तेल को, और जो पुराने तेल थे मैंने वो, वो वाले सारे डाल दिए हैं।
इसमें सारा तेल। और ये थोड़ा सा जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें हम एक दो पीस डाल के चेक करेंगे। और जब ये हम पुराना तेल यूज़ करेंगे ना तो ये चिपकेंगे भी नहीं। देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं। और ये जो हमारा Gulab Jamun है, जैसे हमने डाला वैसे तेल थोड़ा सा कम लग रहा है, तेल मैं और डाल लूँगा। और ये अब ये ऊपर आना स्टार्ट हो चुके हैं, ये फ्लोट करने लग गए हैं ना, और इसमें बबल्स आ रहे हैं हल्के हल्के से। इसका मतलब जो तेल है वो काफ़ी बढ़िया गर्म है, इतना ही गर्म हमें Gulab Jamun के लिए चाहिए होता है। तो बस अब हम सारे Gulab Jamun सारे जामुन को हम इसमें डाल देंगे। और ये देखिए दोनों कितने बढ़िया फूल गए ना, अब ऐसे ही सारे फूल जाएंगे, काफ़ी बढ़िया फूलेंगे क्योंकि इसमें हमने काफ़ी बढ़िया से टेक्सचर डाला हुआ है और काफ़ी बढ़िया से हमने मसाले जो भी उसमें डाला जाता है, मसाला means baking soda, baking powder, इसी को हम मसाला बोलते हैं, तो वो हमने अच्छे से डाला हुआ है। लेकिन मिल्क पाउडर जो हम बनाते हैं इसमें बहुत ही मतलब चांसेस होते हैं, बहुत कम चांसेस होते हैं Gulab Jamun के फटने के। इसमें Gulab Jamun जल्दी नहीं फटते हैं, चाहे आप जैसे मर्जी इसको फ्राई करो। बस इतना ध्यान रखें कि इसको बहुत ही लो फ्लेम पे फ्राई करना होता है। और इस टाइम मैंने बिल्कुल लो फ्लेम किया हुआ था, आप चाहो तो गैस बंद कर सकते हो। लेकिन अब जैसे ही ये सारे के सारे जो जामुन है ये ऊपर तैरने लग जाएंगे, ये देखिए हल्का सा मैं हिला रहा हूँ ना, ये सारे के सारे ऊपर तैरने लग गए और फूल भी गए हैं काफ़ी सारे, मतलब सारे के सारे ये फूल गए हैं। तो अब मैंने इसको हाई फ्लेम पे कर दिया, देखिए मैंने इसको हाई फ्लेम पे कर दिया है। अब हाई फ्लेम जब ऐसे हल्का सा ब्राउन हो जाए तो वापस से आप इसको लो फ्लेम पे कर ले या फिर गैस बंद कर दे, उसके बाद इसको आराम से पकाते रहें। जब वापस से तेल ठंडा हो जाए थोड़ा सा तो फिर से गैस ऑन कर लें, तो फिर से उसको लो फ्लेम पे ऑन करें और फिर से उसको ऐसे ही ज़ोर ज़ोर से हिलाते हुए फ्राई करें। ज़ोर ज़ोर से इसको इसलिए हिलाना ज़रूरी है कि ताकि जो कलर है इसके ऊपर ये इक्वल आए, क्योंकि कुछ लोगों के जो जामुन होते हैं, Gulab Jamun होते हैं, कुछ भी होता है, वो आधे वाइट होते हैं, आधे ब्राउन होते हैं। तो देखिए इस टाइम पे अगर आप Gulab Jamun बनाना चाहते हो ना तो इस टाइम पे हम निकाल के चाशनी में डाल सकते हो, धीरे धीरे ब्राउन होते जाएंगे। और हम kala jamun बना रहे हैं तो इसको और ज़्यादा ब्राउन करना है हमें, क्योंकि इसको बिल्कुल ब्लैक कर देना है हमें इसको फ्राई करते करते। तो हम इसको और ब्राउन करने वाले हैं। और अगर आप Gulab Jamun बना रहे हो तो आप इस टाइम पे निकाल सकते हो या इससे पहले निकाल सकते हो। और हम kala jamun बना रहे हैं इस वजह से इसको और ज़्यादा हम ब्राउन करेंगे। देखिए अब कितने बढ़िया ब्राउन हो चुके हैं ना, और बिल्कुल काले दिख रहे हैं। इससे भी ज़्यादा काला कर सकते हो, मार्केट में इससे भी ज़्यादा काला किया जाता है, लेकिन टेस्ट ख़राब ना हो इस वजह से मैं इससे ज़्यादा काला नहीं करने वाला। अब इस टाइम पर मैं इसको निकाल के चाशनी में डालूंगा। तो हमारी जो चाशनी है वो गर्म होनी चाहिए। देखिए ऊपर ऊपर तैर रहे हैं ना, जैसे इसके अंदर चाशनी भरेगी ये नीचे डूब जाएंगे चाशनी के। देखिए ये नीचे डूब चुके हैं और इसके अंदर चाशनी भर चुकी है। अगर आप चाहते हो कि जो हमारे जामुन है, Gulab Jamun है या kala jamun है कुछ भी, तो अगर ये और ज़्यादा सॉफ्ट रहें तो इनको एक बार चाशनी गर्म दोबारा से कर दें। चाशनी में डालने के बाद एक बार चाशनी को उबाल दें, मतलब हल्का हल्का नहीं, बिल्कुल अच्छे से गर्म कर दें। देखिए मैंने चाशनी को गर्म कर दिया है तो ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और भी ज़्यादा फूल के बड़े हो जाएंगे। ये ट्रिक अपनाते हैं हलवाई जो मार्केट में बनाते हैं, क्योंकि जब फूल जाएंगे ज़्यादा तो उनको प्रॉफिट भी तो बढ़ जाएगा, इसीलिए। अब उसको ठंडा करना है, ठंडे करने के बाद मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ।
देखिए एक दो घंटे के बाद ये ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इसमें हाथ लगा पा रहा हूँ और इसको मैं टच कर रहा हूँ तो काफ़ी बढ़िया सॉफ्ट भी है और ठीक ठाक है, बढ़िया गुलाब का जो Gulab Jamun है, kala jamun है, बढ़िया बने हैं। और इसको हम निकाल लेते हैं, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इसको सर्व कर, कैसे करना है मैं आप सभी को बताता हूँ, मार्केट में कैसे सर्व किया जाता है और हम इस घर पे कैसे सर्व कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा चाशनी होती है, पतली चाशनी होती है, बाद में इसको किसी भी मिठाई में आप दोबारा यूज़ कर सकते हो। हमारे जो kala jamun है बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुके हैं। इसको गार्निश किया जाता है। आप गार्निश इसको ड्राई फ्रूट से तो नहीं कर सकते, लेकिन इसको मार्केट में ड्राई जो किया जाता है वो कोकोनट पाउडर होता है। कोकोनट पाउडर इसके ऊपर बिल्कुल अच्छे से ज़्यादा कोकोनट पाउडर लगाया जाता है, हल्का सा। मैं तो अभी घर में खाने के लिए इसको हल्का सा छिड़क रहा हूँ और मार्केट में इसको बहुत ज़्यादा कोकोनट लगाया जाता है। तो मैं आपको काट के दिखा रहा हूँ, देखिए जो मैं आप सभी को बता रहा था ना, चीनी डालने से क्या टेक्सचर आता है, देखिए अंदर से कितनी बढ़िया जाली बनी है। ये इफेक्ट पड़ता है चीनी डालने से, अंदर से बहुत अच्छे से फूलते हैं। तो thank you so much guys, आप लोगों ने वीडियो देखा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइए। और हाँ, ऐसे ही अगर और हलवाई वाली रेसिपीज अगर आप देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है वो जरूर दबा दें ताकि आपको हमारी जो आने वाली वीडियोज है वो आपको मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।